Good day to all of you. आप सभी ने स्प्रेडशीट के इस भाग को लगभग पूरा कर चुके हैं, क्योंकि इस क्लास के बाद आपकी रिवीजन क्लास और टेस्ट क्लास होगा। आज की क्लास को शुरू करने से पहले आइए अब पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं अगर आप दो चित्र अथवा उससे अधिक चित्रों को एक बार में कैसे सेलेक्ट करेंगे? दो अथवा दो से ज़्यादा चित्रों को सेलेक्ट करने के लिए आप पहले उन चित्रों को फॉर्मेट मेन्यू के ग्रुप विकल्प की मदद से ग्रुप में बनाकर बनाएँगे और उसके बाद किसी भी चित्र पर क्लिक करेंगे तो वह पूरा चित्र सेलेक्ट हो जाएगा। क्या आप बता सकते हैं काउंट इफ़ और काउंट इफ्स का उपयोग क्यों करते हैं? काउंट इफ़ का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा में से किसी एक कंडीशन के अनुसार किसी कॉलम अथवा रो में से उसे काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ़ का उपयोग करेंगे। काउंट इफ्स का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा के रो अथवा कॉलम में से किसी डेटा को दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ्स का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं गोल सीक और सॉल्वर में क्या अंतर होता है? गोल सीक विकल्प के उपयोग से आप अपने सेल में जो भी आप चाहें वह वैल्यू दे सकते हैं, लेकिन इसकी वैल्यू को आप किसी एक ही सेल से बदल सकते हैं। और सॉल्वर विकल्प की मदद से किसी टारगेट वैल्यू को किसी रो अथवा कॉलम की रेंज से अपने टारगेट वैल्यू को बदल सकते हैं। अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट के साथ किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को जोड़ना हो तो क्या करेंगे? अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट के साथ किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को जोड़ना है, जोड़ने के लिए मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग करेंगे, जो कि टूल्स मेन्यू के अंदर उपलब्ध है। ट्रिम फॉर्मूला का सिंटैक्स क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? ट्रिम के लिए सिंटैक्स होता है इक्वल टू ट्रिम टेक्स्ट होता है। ट्रिम फॉर्मूला का उपयोग से आप अपने स्ट्रिंग यानी कि कैरेक्टर या टेक्स्ट के बीच में से स्पेस को रिमूव कर सकते हैं। यह सिर्फ़ वर्ड और कैरेक्टर के बीच में के स्पेस को छोड़ता है।
अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और स्प्रेडशीट या कैल्क की फ़ाइल को ओपन करें।
आज की क्लास में आप सभी डेटा मेन्यू के विकल्पों के बारे में सीखेंगे, जैसे कि कंसोलिडेट, ग्रुप और आउटलाइन, pivot table.
और इसके साथ साथ कुछ फॉर्मूलों को सीखेंगे, जैसे कि PMT, IPMT, PV, NPV, FV, Offset, Column, Row इत्यादि। अब आप सभी अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट में कुछ डेटा को टाइप करें या फिर देखकर अपने स्प्रेडशीट पर डेटा को टाइप करें। आइए अब कंसोलिडेट का उपयोग करना सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कंसोलिडेट विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? कंसोलिडेट विकल्प का उपयोग आप मल्टीपल सीट पर कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप दो सीटों के बीच में किसी रो अथवा कॉलम के डेटा को टोटल अथवा कुछ नया करना चाहते हैं तो आप कंसोलिडेट विकल्प का उपयोग से कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कंसोलिडेट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं कंसोलिडेट का उपयोग कैसे करते हैं। यहाँ पर हमारे पास कुछ डेटा है, हमने हर एक सीट पे अलग अलग डेटा यहाँ पे टाइप किया हुआ है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। जो सीट थ्री पे डेटा है हमने उसको डिलीट कर दिया। अभी हमारे पास सीट वन और सीट टू पे एक ही टाइप के डेटा है, जैसे आप वीडियो में देखते हैं यहाँ पे नेम है और कुछ डेटा है, मंथ है और उन्होंने कितना सेल किया है वो यहाँ पे डेटा है, जैसे आप वीडियो में देखते हैं। और सीट पे हमारे पास उसका यहाँ पे फॉर्मेट है। अब हम चाहते हैं जो सीट वन और सीट टू पे है उसका जो टोटल वैल्यू है वो सीट थ्री पे आ जाए। तो इसके लिए आप सभी टूल्स पे डेटा पे क्लिक करेंगे, फिर कंसोलिडेट पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके का यहाँ पे बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे पहले में फंक्शन दिया हुआ है, अलग अलग टाइप के फंक्शन है। आप जो भी फंक्शन यूज करना चाहते हैं, सम, एवरेज, काउंट, उनमें से जो भी आप काउंट करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। फिर यहाँ पर रेंज है, यहाँ पर हमारे पास पहले से ही रेंज है तो हम इस रेंज को पहले डिलीट कर देंगे। हमने इसको सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया इस रेंज को, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। तो हमने सम फंक्शन यूज कर रहे हैं, जो भी सीट वन और सीट टू पे डेटा है हम उनका टोटल करेंगे। तो पहले यहाँ पर रेंज देंगे तो हम इस पूरे डेटा को सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद ऐड पे क्लिक करेंगे। हमने ऐड पे क्लिक किया, देख सकते हैं वो रेंज यहाँ पे आ गया, कंसोलिडेशन रेंज यहाँ पे दिखा रहा है। फिर हम सीट टू पे जाएंगे। सीट टू पे जाने के बाद जो ये डेटा हमने जो टेबल क्रिएट किया है डेटा, उसको हम सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने उसको सेलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक कर दिया, तो ये भी रेंज यहाँ पे आ गया।
अब हमें इसका टोटल चाहिए, जो सोर्स रेंज होगा, अब हम उसको सेलेक्ट करेंगे पहले, जिसका आप रिजल्ट, जिसे आप कॉपी करना चाहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे कॉपी रिजल्ट टू, आपको वहाँ पे क्लिक करना है और जो रिजल्ट है वो कहाँ पे कॉपी करना है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। जो थर्ड सीट हमारा है, यहाँ पे जो डेटा खाली है, यहाँ पे हमें उनका टोटल चाहिए, नाम के साथ उन सबका टोटल चाहिए। तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, जो सीट वन और सीट टू का जो टोटल वैल्यू था वो यहाँ पे आ रहा है। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, ये सीट वन है, यहाँ पे फोर्टी फाइव है जैन मंथ में, फेब में सिक्सटी फाइव, मार्च में फिफ्टी सिक्स पंकज की जो वैल्यू है। इन सब का टोटल करके सीट वन और सीट टू का वो सीट थर्ड पे टोटल आंसर आ जाएगा। ग्रुप और आउटलाइन विकल्प का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी रो अथवा कॉलम की ग्रुप में करना चाहते हैं तो आप ग्रुप और आउटलाइन का उपयोग करेंगे। अगर आप चाहते हैं आप ग्रुप में से रो अथवा कॉलम को हटा भी सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ग्रुप और आउटलाइन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर ग्रुप का उपयोग करना सीखते हैं। ग्रुप की मदद से आप जो भी सेल या कॉलम है आप उसको ग्रुप कर सकते हैं, उसके सेल को आप ग्रुपिंग में बना सकते हैं। इसके लिए किसी भी सेल को क्लिक करें, डेटा पे जाएं, फिर ग्रुप एंड आउटलाइन पे क्लिक कर दें। अगर हाइड पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने सेल को सेलेक्ट किया था वो यहाँ से हाइड हो जाएगा, वो शो नहीं देगा, वो पूरी की पूरी कॉलम यहाँ से हाइड हो जाएगा। तो आप यहाँ पे एक बटन देख सकते हैं जहाँ पे राइट साइड में एक बटन है, जब इस पर क्लिक करेंगे जो भी आपका सेल है, जो भी आपका रो है वो वापस आ जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर दोबारा उस पर क्लिक करेंगे तो वो हाइड हो जाएगा। यहाँ पे एक प्रकार का बटन बन के आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लस का बटन है। फिर से आप डेटा पे क्लिक करें, ग्रुप एंड आउटलाइन पे क्लिक करें। हमने इसको पहले शो किया, डेटा पे हमने क्लिक किया, ग्रुप एंड आउटलाइन पे क्लिक किया, हमने ग्रुप पे क्लिक किया। अब जिसका भी आप ग्रुप बनाना चाहते हैं, यहाँ पे इंक्लूड है, रो का करना चाहते हो रो पे क्लिक कर दें। हमने एक सेल को सिलेक्ट किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक जो फिफ्थ रो है उसका ग्रुप बन गया। जब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो था वो हाइड हो जाएगा, एक जो रो है वहाँ यहाँ से हाइड हो जाएगा। जब उस पर क्लिक करेंगे तो फिर वो शो होने लगेगा, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। अब यहाँ पे फोर और सिक्स दिख रहा है, लेकिन जैसे ही प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे जो फिफ्थ रो है वो भी वापस आ जाएगा। फिर से डेटा पे क्लिक करें, ग्रुप एंड आउटलाइन पे क्लिक करें, शो डिटेल पे भी क्लिक करेंगे, जो भी आपने ग्रुप बनाया था वो फिर से यहाँ पे शो होने लगेगा। जो हाइड हो गया था आप देख सकते हो वो यहाँ पे शो हो रहा है। फिर से डेटा पे क्लिक करें, ग्रुप एंड आउटलाइन पे क्लिक करें। हमने फिर से ग्रुप पे क्लिक किया। अब हम कॉलम को ग्रुप बनाएँगे। यहाँ पर आप देखते हैं हमने ई कॉलम सेलेक्ट है, ओके पे क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे बटन बन के आ गया। जैसे इस पर हमने क्लिक किया, जो ई कॉलम था वो हाइड हो गया। जैसे उस पर क्लिक करेंगे ई कॉलम वापस आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप एक बटन बना सकते हो। उस बटन पर जब भी क्लिक करेंगे तो आप कोई भी रो या कॉलम को हाइड और अनहाइड करा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं, इसके लिए आपको डेटा पे क्लिक करना होगा, ग्रुप एंड आउटलाइन, अनग्रुप option को सिलेक्ट किया, फिर जो भी आपको रो या कॉलम था उसको सिलेक्ट करेंगे। हमने फिर से अनग्रुप को सिलेक्ट किया, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पहले दो ग्रुप था दोनों ग्रुप हट गया, एक लास्ट का रह गया जो फर्स्ट रो पे लगा है। हमने रिमूव पे क्लिक किया और वो भी हट गया यहाँ से, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ग्रुप एंड आउटलाइन का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं pivot table का उपयोग क्यों करते हैं? Pivot table का उपयोग से आप बहुत बड़े डेटा को अपने अनुसार रो अथवा कॉलम वाइज उसे अरेंज कर सकते हैं और उसके साथ साथ में चाहें तो आप टोटल काउंट, एवरेज और भी कार्य कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर pivot table को क्रिएट कैसे करते हैं सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं pivot table का उपयोग कैसे करते हैं। Pivot table का उपयोग आप लार्ज अमाउंट डेटा जो है आप उसके लिए करेंगे। मान लीजिए आपके पास बहुत सारा डेटा है, अब आप उनको हर एक अलग अलग नाम से उनको टोटल करना है, डेट वाइज टोटल करना है या काउंट करना है, तो इसके लिए आप pivot table का उपयोग करेंगे। अभी हमारे पास यहाँ पे कुछ आप देख सकते हैं, कंपनी, मंथ सेल, कस्टमर और नंबर सोल्ड, इस तरीके का हमने डेटा है। तो हमने इसका यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके बहुत सारे यहाँ पे डेटा हम कॉपी कर लेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इस डेटा को कॉपी पेस्ट करके बहुत सारा डेटा में कन्वर्ट कर लिया। अभी हमारे पास बहुत सारा डेटा है यहाँ पे, अलग अलग कंपनी के नेम है, मंथ सेल जो डेट है वो है, अलग अलग नेम के यहाँ पे हमने टाइप किया और किसने कितने सोल्ड किया है वो हमने यहाँ पे टाइप किया। अब हम चाहते हैं कि इन सब का टोटल निकालें, नाम नेम वाइज टोटल निकालें, डेट वाइज टोटल निकालें। तो इसके लिए हम pivot table का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हम डेटा पे जाएंगे। डेटा पे जाने के बाद सबसे पहले हम pivot table को क्रिएट करेंगे। Pivot table पे जाएंगे हम, वहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन आएगा क्रिएट का और क्रिएट पे क्लिक कर देंगे।
जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे, जितने भी डेटा है वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, आपको सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ है करंट सिलेक्शन पहला ऑप्शन, और फिर आपको डायरेक्ट ओके पे क्लिक कर देना है। आप चाहे तो इसे दूसरे सीट पे बना सकते थे, हमने सीट वन को ही सिलेक्ट करिए। अगर आप दूसरे सीट पे सिलेक्ट करते तो जो भी इसकी वैल्यू है वो सेकंड सीट पे आता। हमने पहले सीट पे ही सिलेक्ट किया है तो हमारा जो भी आंसर आएगा वो पहले सीट पे ही आएगा। फिर ओके पे क्लिक करेंगे, जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे जो पाइवट टेबल का फॉर्मेट है वो इस तरीके का है, वो यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और जो फील्ड्स नेम थे अलग अलग, कंपनी, मंथ सेल, कस्टमर और नंबर सोल्ड, वो आपको यहाँ फील्ड्स में दिखाई दे रहे होंगे और लेआउट में आपको इस तरीके के दिखाई दे रहा होगा। अब आपको क्या करना है, इनमें से एक एक वैल्यू को उठा के ड्रैग करना है। वो आपको देखना है कि आप कौन सी वैल्यू कहाँ पर रखना चाहते हैं। यहाँ पे फील्ड्स आपको चारों फील्ड्स दिखाई दे रहे हैं, कंपनी, मंथ सेल, कस्टमर और नंबर ऑफ सोल्ड। सबसे पहले हम यहाँ पे कंपनी नेम चार फील्ड में से जो आप जिस तरीके से आप अरेंज करना चाहते हैं आप उस तरीके से अरेंज कर सकते हैं। हमने कंपनी नेम को सेलेक्ट किया और ड्रैग करके जो रो फील्ड है पहले वाले यहाँ पे हमने यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी आ गया पहले रो में। फिर इसके बाद है डेटा फील्ड। डेटा फील्ड में क्या चाहिए, कंपनी का जो टोटल सेल है हमें उसे चाहिए, तो हम नंबर सोल्ड यहाँ पे लेके ड्रैग करके उसके साथ में उसके पैरेलल में यहाँ पे रख देंगे। फिर इसके बाद पेज फील्ड का ऑप्शन है। पेज फील्ड में आप कस्टमर नेम को ड्रैग करके यहाँ पर रख सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग डेटा को अरेंज कर सकते हैं, आपको किस में कौन से रो में या कहाँ पे आपको डेटा चाहिए वो आप रख सकते हैं। यहाँ पे हमने ड्रैग करके यहाँ पे रख दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इसके बाद मंथ सेल है, मंथ सेल को ड्रैग करके हमने कॉलम फील्ड में यहाँ पे रख दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से हमने चारों फील्ड है उसको यहाँ पे हमने ड्रैग करके फिल फिल कर दिया। अब हम ओके पे क्लिक करेंगे। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था ये हमारा फर्स्ट सीट है, इसीलिए ये नीचे यहाँ पे आया। तो इस तरीके का एक टेबल क्रिएट होके आ गया। यहाँ पे फिल्टर में आप देख सकते हैं customer name, total sum, month sale, इन सब का ग्रैंड टोटल यहाँ पे आपको दिखा दिया। कंपनी नेम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे चार कंपनी है, उन्हीं का हमने कॉपी पेस्ट किया था। ऑल कंपनी सेलेक्ट है, तो ये जो टोटल है ये ऑल कंपनी का टोटल यहाँ पे रिजल्ट आपको दिखा रहा है कि इनका टोटल ग्रैंड टोटल कितना हुआ। इसी प्रकार से डेट वाइज यहाँ पे आपको दिखा रहा है जितने डेट हैं वो डेट वाइज यहाँ पे टोटल क्या हुआ है।
अगर आप चाहते हैं यहाँ पे कस्टमर, देखिए कस्टमर में जितने भी कस्टमर थे, अगर किसी एक पर्टिकुलर आपको कस्टमर का टोटल करना है, आप उसको यहाँ पे ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे, उसको सिलेक्ट करेंगे तो उसका जो टोटल है कस्टमर वाइज वो यहाँ आपको दिखाई देगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आप डेट वाइज करना चाहते हैं, किस डेट को कितना सेल हुआ था, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। किसी एक डेट को आप सिलेक्ट करके कि कंपनी वाइज है, अगर आप किसी एक कंपनी जैसे ए बी सी उसका सिर्फ टोटल निकालना चाहते हैं तो उसको सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देंगे तो ये इसका टोटल आ जाएगा यहाँ पे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे कंपनी वाइज एक एक कंपनी का टोटल निकाल सकते हैं, डेट वाइज निकाल सकते हैं। कस्टमर, अगर किसी एक पर्टिकुलर कस्टमर का सिर्फ टोटल वैल्यू निकालना चाहते हैं तो आप निकाल सकते हैं। अगर इन सभी का निकालना चाहते हैं टोटल तो आप इन सभी का भी टोटल निकाल सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमें month sale all all date select किया तो यहाँ सबको सेलेक्ट किया, यहाँ पे जो टोटल है वो आ जाएगा। हमने विनोद का टोटल निकाला यहाँ पे, वो यहाँ पे टोटल आ गया। ऑल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबका आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप pivot table का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब कुछ नए फॉर्मूलों को सीखते हैं। आज आप फाइनेंशियल से जुड़े कुछ फॉर्मूलों को सीखेंगे, जैसे कि PMT, IPMT, PV, NPV, FV और कुछ अन्य फॉर्मूले जैसे कि Offset, Column, Ro इत्यादि के बारे में सीखेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं PMT फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं। PMT फॉर्मूला के उपयोग से आप फिक्स्ड लोन के मंथली पेमेंट का रिटर्न को जान सकते हैं कि पर मंथ आपको कितना पे करना है। इसके लिए सिंटैक्स होता है equal to PMT rate semicolon NPER semicolon PV semicolon FV semicolon type. यहाँ पर रेट, आइए अब ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो को देखकर सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं PMT फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। यहाँ पे मान लीजिए आपने कोई हाउस को फाइनेंस कराया है, उसका टोटल जो वैल्यू है यहाँ पे 25 लाख है। यहाँ पे हमने 25 लाख, जो 25 लाख इसका जो बजट था। अब हम चाहते हैं कि इसको 10 साल के अंदर उसकी हम मंथली इंस्टॉलमेंट करें 10 साल तक। 10 साल के लिए हम इंस्टॉलमेंट पे करेंगे।
जो रेट होगा, वो रेट होगा हमारा कुछ nine percent, nine point eight percent, nine point eight percent के साथ हमें टेन ईयर्स के लिए पेमेंट करना है। तो हमें मंथली पेमेंट निकालना है कि हमें कितना मंथली पेमेंट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम PMT फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। आइए PMT फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सबसे पहले इक्वल टू हमने यहाँ पे टाइप किया, PMT हमने टाइप किया, यहाँ पे ब्रैकेट को स्टार्ट किया। तो यहाँ पे रेट पूछ रहे हैं। सबसे पहले रेट जो है जितना 9.8 है उसको हम सिलेक्ट करेंगे और उसको हम 12 से डिवाइड कर देंगे, डिवाइडेड बाई 12, क्योंकि हमें मंथली काउंट करना है। फिर सेमी Column, फिर एनपीआर, जो एनपीआर जो आपका नंबर ऑफ पीरियड्स है, जो टाइम है, ड्यूरेशन है टेन ईयर्स का, उस टेन ईयर्स को हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको हम ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, सॉरी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया, सेमी Column. फिर इसका जो PV है, जो प्रेजेंट वैल्यू है, जितना जो टोटल बजट है, हम उसे सेलेक्ट करेंगे। हमने इसको सेलेक्ट किया। फिर टाइप वन, हमने दो टाइप होते हैं, जीरो और वन, हमने यहाँ पे वन ब्रैकेट को क्लोज और फिर एंटर बटन को प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं जो मंथली पेमेंट यहाँ पे निकला है वो दो हज़ार तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर जो इसका मंथली पेमेंट है। तो इस प्रकार से आप PMT फॉर्मूला की मदद से आप मंथली मंथली पेमेंट को आप निकाल सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं IPMT फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? IPMT फॉर्मूला का उपयोग से आप PMT के अमाउंट पर मतलब कि अपने लोन के इंटरेस्ट रेट को जान सकते हैं कि आपके लोन पर कितना इंटरेस्ट देना होगा। IPMT के लिए सिंटैक्स होता है equal to IPMT bracket rate semicolon periods semicolon number periods semicolon present value semicolon future value type bracket close. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं IPMT फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं IPMT फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू IPMT टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, यहाँ पे रेट पूछ रहा है तो हमने जो भी रेट है रेट को सिलेक्ट किया, उसको हमने बारह से डिवाइड कर दिया। ट्वेल्व से डिवाइड इसीलिए किया क्योंकि हमें मंथली निकालना है तो इसीलिए हमने यहाँ पे ट्वेल्व से डिवाइड किया। सेमी Column फिर नंबर ऑफ़ पीरियड्स पूछ रहा है, कितने मंथ्स के लिए चाहिए, हमने वन मंथ के लिए निकालना है तो हमने यहाँ पे वन टाइप किया सेमी Column फिर N P R N P R जो आपके ईयर होता है, कितने ईयर का है, उसे आप सेलेक्ट करेंगे, हमने उसको सेलेक्ट किया ईयर को। फिर PV जो प्रेजेंट वैल्यू होता है उसको सेलेक्ट करेंगे, टाइप वन, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और फिर एंटर बटन को प्रेस कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो वैल्यू है ये डॉलर में आ गया है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको चेंज कर सकते हैं फॉर्मेट सेल में जाके। अब हमें टोटल इंटरेस्ट निकालना है। इंटरेस्ट के लिए जो मंथली पेमेंट है जो अब निकला है हम दोनों में से माइनस कर देंगे। तो जो ये fourteen point fourteen thousand eight one three आ रहा है, ये आपको जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। हमने इसको सेलेक्ट किया, फॉर्मेट सेल पे गए, हम इसको जो ये डॉलर में है इसको हम रुपए में कन्वर्ट कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो वैल्यू आ गया इंटरेस्ट, जो मंथली पेमेंट है और जो हमने यहाँ पे IPMT निकाला है दोनों में से माइनस करके जो एक्स्ट्रा में पे करना पड़ रहा है जो इंटरेस्ट के रूप में वो fourteen thousand eight hundred thirteen point seven two N I N R जो इंडियन रुपीस है वो हमें एक्स्ट्रा पे करना पड़ रहा है। तो इस प्रकार से आप I am T formula का उपयोग कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला PV का है। क्या आप बता सकते हैं PV फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? PV का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू। इसका उपयोग आप जब करेंगे अगर आप यह देखना चाहते हैं कि इसका एक्चुअल अमाउंट पर या फिर डिस्काउंट के बाद आपको कितना फायदा होगा, या PV फॉर्मूला की मदद से निकाल सकते हैं। PV के लिए सिंटैक्स होता है equal to PV rate semicolon number period payments one semicolon payment two. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं PV फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से PV फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। PV फॉर्मूला से क्या होता है?
हमने एक सेल के अंदर PV निकाला, PV टाइप किया हमने। अभी हमारे पास यहाँ पे पहले देख सकते हैं डेटा हमने बनाया हुआ है। यहाँ पे ईयर्स है, मंथली पेमेंट है और रेट है। हम इन तीनों को यूज़ करके हमें प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। तो कैसे निकालते हैं, आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू को टाइप किया, फिर PV लिखा हमने। PV लिखने के बाद जो रेट है, रेट को हम सेलेक्ट करेंगे, जो 9.8 रेट है, इसको 12 से डिवाइड करेंगे। फिर सेमी Column एनपीआर जो नंबर ऑफ ईयर जो ड्यूरेशन है, जो नंबर ऑफ पीरियड है, उसे हम सेलेक्ट करेंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे 12 से, सेमी Column लगाएंगे। सेमी, सेमी Column लगाने के बाद यहाँ पे PMT है, जो मंथली पेमेंट है, उसको हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मंथली इंस्टॉलमेंट हमारा इतना जाता है। फिर टाइप 1, तो अब हम लोग टोटल वैल्यू काउंट करेंगे कि 9.8 रेट के साथ 10 इयर्स के लिए मंथली पेमेंट इतना है, तो टोटल वैल्यू कितना आएगा, जो प्रेजेंट वैल्यू होगा वो कितना होगा। एंटर बटन हिट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ कुछ इंडियन रुपीस है जो यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से आप PV फॉर्मूला की मदद से आप रेट, ईयर और मंथली इंस्टॉलमेंट के मदद से आप जो टोटल जो प्रेजेंट वैल्यू है उसको आप निकाल सकते हैं। अगला फॉर्मूला NPV का है। क्या आप बता सकते हैं NPV फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? NPV का मतलब होता है नेट प्रेजेंट वैल्यू। इस फॉर्मूला की मदद से आप अपने इन्वेस्टमेंट के फाइनल रिटर्न की वैल्यू को जान सकते हैं, जो कि इंटरेस्ट रेट के अनुसार आती है। NPV के लिए सिंटैक्स होता है equal to NPV discount rate semicolon payment 1 payment 2। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं NPV फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं NPV फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ डिस्काउंट रेट है जो पहले हमने यहाँ पे टाइप किया हुआ है वो 6% है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट 1 और इन्वेस्टमेंट 2, एक में इन्वेस्टमेंट यहाँ पे दो इन्वेस्टमेंट है तो उसको हमने यहाँ पे कुछ वैल्यू लिखा और उसको हमने इंडियन करेंसी में चेंज कर लिया फॉर्मेट सेल में जाके। फिर हमने सेकंड इन्वेस्टमेंट है, वहाँ पे भी हम कुछ वैल्यू टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इसको हम फॉर्मेट सेल पे जाके इसकी भी फॉर्मेट को चेंज कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ओके पे क्लिक किया तो इसका भी हमने फॉर्मेट चेंज कर लिया। अब हमें एनपीवी निकालना है। हमने एक जगह एनपीवी को टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, एनपीवी लिखा, ब्रैकेट लगाया। तो यहाँ पे सबसे पहले रेट पूछ रहा है, जो भी रेट है उस रेट को हम सेलेक्ट करेंगे और उसको 12 से डिवाइड कर देंगे। सेमी Column, वैल्यू वन और वैल्यू टू। पहला वैल्यू जो इन्वेस्टमेंट वन है उसको हमने सेलेक्ट किया, सेकंड वैल्यू सेमी Column लगा के उसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन को हमने यहाँ पे प्रेस किया तो ये टोटल यहाँ पे अमाउंट आ गया। मतलब ये दोनों अमाउंट को सिक्स परसेंट के इंटरेस्ट के साथ कितना मिलेगा, वो जो रिटर्न वैल्यू होगा वो रिटर्न वैल्यू यहाँ पे आ गया एनपीवी की मदद से। हमने इसके सेल को चेंज किया फॉर्मेट को, जो total return six percent interest के साथ मिलेगा वो one two four two five four dot three five N I N R जो इंडियन रुपीस है, इतना हमें टोटल रिटर्न मिलेगा सिक्स परसेंट रेट के साथ। तो इस प्रकार से आप N P V R formula, N P V formula का उपयोग कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला रेट का है। इस फॉर्मूला के द्वारा आप अपने लोन और डिपॉजिट के रेट को, यानी कि इस पर उसका कितना इंटरेस्ट रेट होगा, निकाल सकते हैं। रेट के लिए सिंटैक्स होता है equal to rate number period semicolon payments semicolon present value semicolon future value semicolon type guess bracket close. आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं रेट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करेंगे। आइए वीडियो के द्वारा हम रेट निकालना सीखते हैं। मान लीजिए आपके पास मंथली पेमेंट कर रहे हैं, आपके पास प्रेजेंट वैल्यू भी है और टाइम ड्यूरेशन भी है कि आपको इतने टाइम के लिए आपको पे करना है, तो उसका मंथली रेट क्या होगा। तो रेट निकालने के लिए हम सबसे पहले इक्वल टू रेट टाइप करेंगे, फिर ब्रैकेट स्टार्ट, जो पहले नंबर ऑफ पीरियड से टाइम उसको हम सेलेक्ट करेंगे, उसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, सेमी Column जो मंथली पेमेंट PMT है, उसको हम सेलेक्ट करेंगे सेमी कॉलम जो PV वैल्यू है, जो प्रेजेंट वैल्यू है, उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। हमने यहाँ पे PV वैल्यू को सेलेक्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं सेमी कॉलम वन और टाइप में ज़ीरो किया और एंटर बटन दबा दिया। तो इस प्रकार से ये 0.8 जो परसेंट है, वो इंटरेस्ट रेट यहाँ पे आ गया। अभी हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। जो जी नाइन जो जी नाइन सेल है जी नाइनटीन पी वी जो मंथली प्रेजेंट वैल्यू उसको हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद जो आया यहाँ पे four point eight one percent जो रेट आया, वो यहाँ पे रेट आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप रेट निकाल सकते हैं। आइए अब कुछ नए फॉर्मूलों के बारे में सीखते हैं। आइए अब रो फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। रो फॉर्मूला की मदद से आप रो नंबर को जान सकते हैं। इसके लिए सिंटैक्स होता है इक्वल टू रो रेफरेंस। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं रो फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा रो की वैल्यू को निकालना सीखते हैं कि रो की वैल्यू को कैसे काउंट करते हैं। इसके लिए हम रो फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे नंबर ऑफ़ रो लिखा, क्योंकि हमें नंबर रो के नंबर को काउंट करना है कि किसी सेल की रो नंबर क्या है। इसके लिए हमने इक्वल टू रो टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जिस सेल को भी आपको रो निकालना है, वैल्यू निकालना है, उसको सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर बटन हिट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्वेंटी फोर जो रो वैल्यू, जो रो की वैल्यू है वो यहाँ पे आ गई। तो इस प्रकार से आप रो फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार से कॉलम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। कॉलम फॉर्मूला की मदद से आप कॉलम के नंबर को निकाल सकते हैं, जिसके लिए सिंटैक्स होता है equal to column bracket reference close bracket. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कॉलम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर कॉलम फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। मान लीजिए अगर आपको किसी सेल का कॉलम काउंट करना है कि कौन सी कॉलम है, तो इसके लिए हमें कॉलम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे आप वीडियो में देखते हैं, हमने यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम लिखा। हमें अब जानना है कि कौन सा कॉलम है।
तो इसके लिए हम इक्वल टू कॉलम जो फॉर्मूला होता है, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे, फिर रेफरेंस पूछ रहा है जिस सेल कभी आप कॉलम जाना चाहते हैं आप उसको सिलेक्ट करेंगे। जहाँ पर हमने नंबर ऑफ कॉलम लिखा है हमें उसको जानना है कि वो कौन सी कॉलम है, उस पर क्लिक करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और लेफ्ट बटन दबा देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स आ गया, तो ये जो कॉलम है ये कॉलम नंबर सिक्स है। अगला फॉर्मूला एड्रेस का है। एड्रेस फॉर्मूला की मदद से आप उसका रो और कॉलम नंबर के अनुसार उसका एड्रेस बना सकते हैं। इसके लिए सिंटैक्स होता है address bracket row number semicolon column number semicolon ABS number semicolon A one semicolon C text. आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं एड्रेस फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर एड्रेस फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। एड्रेस फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी सेल का वैल्यू निकाल सकते हैं कि उस सेल का क्या एड्रेस है। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे इक्वल टू एड्रेस टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। अब हम रो निकालेंगे, तो हमने यहाँ पे रो लिखा, ब्रैकेट स्टार्ट। अब रेफरेंस पूछ रहे हैं किस सेल का आपको रेफरेंस चाहिए, वो सेल हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। किसी भी एक सेल को हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो 560 एक सेल है जिसमें लिखा है हमने उसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज, सेमी कॉलम। फिर कॉलम निकालेंगे, हमें मैं कॉलम टाइप कर रहे हैं, फिर से सेल रेफरेंस पूछ रहे हैं, हमने फिर से उसी सेल को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज, सेमी कॉलम। हमने यहाँ पे कोई वैल्यू दे दिया फोर, आप भी कोई वैल्यू दे सकते हैं, और ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। जैसे ही ब्रैकेट को क्लोज करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ई एटीन लिखा हुआ आ गया, ई एटीन जो उस सेल की जो वैल्यू है वो यहाँ पे वैल्यू निकाल के दिखा दिया। उसके जो एड्रेस है वो एड्रेस क्या एड्रेस है, तो हमने यहाँ पे एड्रेस बना दिया। अगर इसको आप ड्रैग करेंगे तो हर एक सेल की जो उससे रिलेटेड सेल होगा उसके नीचे जैसे ई नाइनटीन, ई ट्वेंटी और राइट साइड में ड्रैग करेंगे तो एफ एटीन, जी एटीन। तो इस प्रकार से आप 560 का यहाँ पे एड्रेस बता दें कि एड्रेस क्या है। अगला फॉर्मूला इनडायरेक्ट का है। इस फॉर्मूला की मदद से आप किसी सेल की वैल्यू को निकाल सकते हैं।
बस आपके पास एक एड्रेस होना चाहिए। एड्रेस बनाने के लिए आप एड्रेस फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं इनडायरेक्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं इनडायरेक्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। इनडायरेक्ट फॉर्मूला की मदद से आप, जैसे आप जानते हैं एड्रेस फॉर्मूला की मदद से हम सिर्फ सेल की एड्रेस हम काउंट कर रहे थे कि उस सेल का एड्रेस क्या है, लेकिन जब आप इनडायरेक्ट फॉर्मूला का यूज करेंगे तो आप उस सेल की वैल्यू को भी निकाल सकते हैं कि उस सेल के अंदर क्या वैल्यू थी। आइए इनडायरेक्ट और एड्रेस फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं ये सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप इक्वल टू को टाइप करें, फिर इनडायरेक्ट टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर हमने इनडायरेक्ट लिखा। अब हम इसके साथ एड्रेस फॉर्मूला का यूज करेंगे तो हम यहाँ पे एड्रेस लिखेंगे। हमने यहाँ पे एड्रेस टाइप किया। एड्रेस के अंदर हम रो को पहले रो को काउंट करेंगे। रो लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, फिर रेफरेंस, रेफरेंस जो भी आप सेल की वैल्यू निकालना चाहते हैं उस सेल को आप सिलेक्ट करें, ब्रैकेट को क्लोज किया, सेमी कॉलम लगाया। फिर अब हमें कॉलम को टाइप, कॉलम को निकालना है। कॉलम निकालने के लिए हम यहाँ पे कॉलम टाइप करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, फिर रेफरेंस पूछ रहे हैं, फिर से उसी सेल को सिलेक्ट कर लें जिस जो आपने रेफरेंस देना चाहते हैं, जिसकी आप वैल्यू निकालना चाहते हैं। हमने इसको सिलेक्ट किया, 567 को, ब्रैकेट क्लोज किया। उसके बाद यहाँ पे टाइप आपको देना है, टाइप आप 1 से लेकर 4 तक कोई वैल्यू दे सकते हैं। हमने यहाँ पे 4 टाइप किया और फिर जाके ब्रैकेट को क्लोज किया। एक बार और ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। फिर उसके बाद एंटर बटन को जब आप प्रेस करेंगे बोला, तो यहाँ पर आप देखिए जो वैल्यू है 566, जो हमने रो और कॉलम की वैल्यू हमने यहाँ पे दी थी वो यहाँ पे उसकी जगह यहाँ पे वैल्यू आ गया है, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। जब आप इसको ड्रैग करेंगे नीचे की साइड तो इस 560 के नीचे जितने भी वैल्यूज होंगे वो वैल्यू ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जब इसको ड्रैग किया, एक में जीरो, क्योंकि यहाँ इसके नीचे सेल खाली है तो इसकी वैल्यू जीरो, फिर इसके नीचे 200 वैल्यू है, 2200 वैल्यू है, तो जब यहाँ पर आप देख सकते हैं 2002 वैल्यू यहाँ पे आ गया। आइए अब जानते हैं Offset फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। Offset फॉर्मूला स्प्रेडशीट या एक्सेल में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसके लिए सिर्फ आप स्टार्टिंग सेल को सिलेक्ट करना होता है। यह फॉर्मूला लेफ्ट टू राइट की वैल्यू को निकाल सकता है। इसके लिए सिंटैक्स होता है equal to offset reference semicolon row semicolon column semicolon height semicolon weight. आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं Offset फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर Offset फार्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, Offset फार्मूला की मदद से अगर आप किसी एक सेल को सिलेक्ट करते हैं तो आप उसकी मदद से उसके लेफ्ट और राइट की वैल्यू को निकाल सकते हैं। आप चाहे तो उसके साथ मल्टीपल फंक्शन यूज करके लेफ्ट राइट वैल्यू को आप काउंट भी कर सकते हैं, उसे सम भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमने पहले से ही डेटा को टाइप किया हुआ है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे start week number, number of week, फिर यहाँ पे हमने नंबर ऑफ वीक और हर एक वीक की यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट वीक नंबर फाइव है, number of week to sum. तो हम यहाँ पे पहले Offset सिंपल Offset फार्मूला का उपयोग करेंगे कि इस Offset फार्मूला से क्या होता है। हमने एक सेल को सिलेक्ट किया, वहां पे हमने Offset फार्मूला को लगाएंगे, इक्वल टू Offset फार्मूला हमने यहाँ पे टाइप किया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट को हमने स्टार्ट किया, यहाँ पे रेफरेंस है, रेफरेंस में जिस सेल को भी आप सेलेक्ट करेंगे जो जिसके आपको रिगार्डिंग या उसके साथ में उसके पैरेलल वैल्यू निकालना चाहते हैं, जैसे हमने नंबर ऑफ वीक यहाँ पे सिलेक्ट किया तो इसके पैरेलल वैल्यू जो वैल्यू है उसे वैल्यू को काउंट करना है। इसके लिए हमने पहले से सिलेक्ट किया सेमी Column, फिर जो स्टार्ट वीक नंबर है हमने उसको सिलेक्ट कर लिया। हमने यहाँ पे स्टार्ट वीक नंबर सेलेक्ट किया, सेमी Column, फिर यहाँ पे Column हाइट में हमने वन डाला। वन हमने इसलिए डाला क्योंकि जो हमने नंबर ऑफ वीक सेलेक्ट किया है उसके नेक्स्ट Column में ही उसकी वैल्यू है, यानी कि एक के बाद में, तो हमने यहाँ पे वन टाइप किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। तो आप देखेंगे यहाँ पे जो फिफ्थ, जो नंबर ऑफ वीक फिफ्थ है उसके साथ में जो वैल्यू है वो 565 है। जैसे जैसे आप यहाँ पे वीक को यहाँ पे चेंज करेंगे, स्टार्ट वीक नंबर हमने वन, वन किया तो आप देखते हो जो वन नंबर पे जो वैल्यू है वो 440 है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। इसी प्रकार से टेन नंबर पे 456 है। यहाँ पर आपको वैल्यू चेंज करना है, हमने यहाँ पे टेन वीक पे किया, यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं 456 आ गया। तो Offset फार्मूला की मदद से आप इनमें से किसी की भी आप वैल्यू निकाल सकते हैं। सिर्फ आप जहाँ पे स्टार्ट वीक नंबर लिखा है आप उसको नंबर आप चेंज करते जाएं और जो उसके साथ में जो वैल्यू है वो वैल्यू यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब आप चाहते हैं जो ये वीक है मैं इन वीक को टोटल करूं कि मान लीजिए एक से लेकर दो वीक का टोटल करूं या पूरे वीक का टोटल करूं या बीच में से एक और दो दस वीक है इनका टोटल करूं, तो कैसे करेंगे। इसके लिए हम Offset के साथ सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे इक्वल टू सम Offset, जो वीक नंबर है पहला जो रेफरेंस सेल है हमने उसको सिलेक्ट किया।
सेमी कॉलम जो रो देना है स्टार्ट वीक नंबर जो ऊपर वैल्यू है, हमने उसको सेलेक्ट किया। फिर उसके पैरेलल में जो वैल्यू चलिए, चाहिए हमें वन हमने यहाँ पे वन टाइप किया, फिर सेमी कॉलम फिर जो कॉलम वैल्यू चाहिए, हम उसको सेलेक्ट करेंगे। जो number of week to sum जिनका हमें सम करना है नंबर ऑफ़ वीक का हमें सम करना है तो हम उसको सम करेंगे। सेमी कॉलम वन जो वैल्यू है, हम इनको सम करना है, इसलिए हमने यहाँ पे वन लिखा और ब्रैकेट को क्लोज किया। उसके बाद हम एंटर बटन को प्रेस करेंगे। जैसे हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 456 आ गया। 456 इसीलिए आया क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो स्टार्टिंग में आप देख सकते हैं स्टार्ट वीक नंबर टेन है। टेन फोर फिफ्टी सिक्स है और टेन के बाद कोई भी वैल्यू नहीं दिया हुआ है। अभी हमने यहाँ पे वन टाइप किया जहाँ पे स्टार्ट वीक नंबर वन है। उसके बाद number of week to sum four यानी एक से लेके चार तक वीक को सम करना है। एक, दो, तीन, ये चार। इन चारों को जब टोटल करेंगे तो यहाँ पे three one zero one value आएगा। इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि ये आंसर सही है नहीं तो इसके लिए हम यहाँ पे सम कर लेंगे। इक्वल टू सम इन चारों वैल्यू को हमने सेलेक्ट किया ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को हिट किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों वैल्यू सेम है मतलब जो हमने फॉर्मूला लगा रहे हैं, ये फॉर्मूला हमारा सही है। अब मान लीजिए अब आपको फाइव सिक्स और सेवन इन तीनों वैल्यू को, जिनकी वैल्यू इनको टोटल करना है तो इसके लिए क्या करेंगे? तो जहाँ पे स्टार्ट वीक नंबर है, वहाँ पे कहाँ से स्टार्ट करना है आपको फाइव से, हमने फाइव टाइप किया, फिर number of week to sum कितने वीक को करना है? थ्री सिर्फ़ हम यहाँ पे थ्री टाइप करेंगे तो इनका जो फाइव सिक्स सेवन है, इनका टोटल वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। इन तीनों का टोटल बाईस सौ यहाँ पे आ जाएगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप Offset फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने फ़ाइल को सेव करके क्लोज करें और अपने सिस्टम को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने डाटा मेन्यू के विकल्पों को सीखा, जैसे कि consolidate, group and outline, pivot table और इसके साथ साथ कुछ फॉर्मूलों के सीखा, जैसे कि PMT, IPMT, PV, NPV, row, column, offset इत्यादि।